आइए सुनते हैं शिवानी जी की कहानी, गांधारी। दोनों सखियां आमने सामने बैठी थीं। रमा माथुर छरहरे शरीर की लंबी लावण्यमयी युवती लगती थी। निकट से देखने पर ही देखने वाला अपनी भूल पकड़ पाता था। यौवन उससे बहुत पहले विदा ले चुका था, किंतु उसके चेहरे पर अभी भी पूर्ण लावण्य के ऐसे हस्ताक्षर थे जिन्हें कालचक्र भी कठिनता से ही मिटा सकता है। उसकी आंखों पर मोटे फ्रेम का चश्मा था। चेहरे की झुर्रियों ने विदेशी बहुमूल्य प्रसाधनों से पराजित हो अपने हथियार डाल दिए थे। कटे बालों की वही लोकप्रिय आधुनिक सज्जा थी जिससे मंडित भारतीय अभिशप्त विधवाओं का दल का दल आज से दस वर्ष पूर्व भारत के किसी भी तीर्थ स्थल या संगम पर देखा जा सकता था। काले केशों को आवश्यकता से अधिक काला रंग प्राय रमा के साथ की अध्यापिकाओं को संशय में डाल देता था। क्या ये विधाता का औदार्य था या स्वयं रमा के हाथ की सफाई? जो भी था, अपनी उम्र को रमा ने कसकर मुट्ठी में दबा लिया था। भले ही यौवन उसे छोड़ दे, वो यौवन को छोड़ने के पक्ष में नहीं थी। शरीर के गठन में अभी भी युवती का लास्य था। कटाक्षों में ऐसी कलई का मुलम्मा था जो चतुर से चतुर पुरुष को भी चरणों का दास बना सकती थी। इसकी बीस वर्ष की लंबी नौकरी ही आज उसकी सबसे बड़ी दुश्मन बन गई थी। चाहने पर भी वो अपनी उम्र को अब अधिक नहीं घटा सकती थी। आखिर वो एम ए एल टी थी। यौवन का एक सुनहरा प्रभात तो उन लंबी लंबी डिग्रियों से विभूषित होने में बीता ही होगा। फिर विवाह का प्रकरण जो उसके दुर्भाग्य से अधूरा ही रह गया था। पहले उसके पिता को उसके योग्य पात्र ही नहीं जुटे। कोई स्वयं छोटे कद का छोटा था तो किसी की नौकरी का कद छोटा था और किसी का सम्मिलित परिवार आवश्यकता से अधिक बड़ा था। रमा के पिता सेशन जज थे। अदालतों की दूषित हवा उनके फेफड़ों में इस बुरी तरह घुसी हुई थी कि प्रत्येक भावी जमाता उन्हें कटघरे में खड़ा अभियुक्त ही लगता। कई सुयोग्य पात्रों को उन्होंने अपनी ही मूर्खता से गंवा दिया। पीता तो नहीं है, सिनेमा देखता है, क्या कहा, नाटकों में भाग लेता है, कविता भी लिखता है, आदि आदि निरर्थक प्रश्न पूछकर वो सबको सहमा देते। फिर ईश्वर कृपा से भारत में कन्यादायग्रस्त पिताओं की एक लंबी कतार विवाह मार्केट में सर्वदा उपलब्ध रहती है, जहां जज साहब एक पात्र को छोड़ता, दूसरा लपक कर उस अच्छी भली पतंग की डोर को थाम अपनी ओर खींच लेता। धीरे धीरे समय बीतता गया। जज साहब की सहसा हृदय गति बंद हो जाने से मृत्यु हो गई और बेचारी रमा अनब्याही ही रह गई। रमा ने नौकरी कर ली। विलंबित कौमार्य के कृष्ण मेघ ने उसके सुकुमार चेहरे को पूर्णतया घेर लिया था, किंतु उसने अपने बचे कुचे सौंदर्य मूलधन को जन्मजात कृष्ण की भांति ही सेध कर रखा था। वो विदेश से सैकड़ों रुपया खर्च कर भांति भांति के सौंदर्य प्रसाधन, लेप प्रलेप मंगाती रहती थी। उसके पिता बहुत रुपया छोड़ गए थे और कोई था नहीं, करती भी क्या। एकाध दूर के रिश्ते की बुआ और ताइयों ने उसके साथ काशी वास कर मृत्यु समय तारक मंत्र श्रवण करने की इच्छा भी प्रकट कर दी थी, किंतु रमा ने अपने छलबल के झाड़ से इन स्वार्थी स्वजनों को झाड़ झूड़ कर झटक दिया था। वो अकेली ही भली थी।
फिर अब अकेली भी तो नहीं थी। पिछले तीन वर्षों से उसकी सहपाठिनी रीना राणा का स्थानांतरण भी उसी विद्यालय में हो गया था। न जाने किस अंधेरी सी गली में एक बंगाली परिवार के साथ पेइंग गेस्ट बन बेचारी रहती थी। खींच खाच कर रमा उसे अपने बंगले में ले आई थी। बंगला भी तो उसका लाखों में एक था। तब से दोनों सखियां एक साथ ही रहने लगी थीं। सह अध्यापिकाओं ने ईर्ष्यावश रीना राणा को व्यंग्यवाणों से बीन भी दिया था, किंतु वो हंसमुख युवती तो जैसे चिकना घड़ा थी। इधर उसका झुकाव संत समागम की ओर निरंतर बढ़ता जा रहा था। सोने के लॉकेट के बीच वो अपने उन स्थूलकाय गुरुजी की फोटो लगाए रखती थी जिन्होंने उसे गुरु मंत्र दिया था। कभी कभी वो भारत के तीर्थ दर्शन की लंबी यात्रा पर भी अपने गुरु बहनों के साथ निकल जाती और उसकी सखी रमा बुरी तरह चिड़चिड़ाने लगती। ये सब तुम्हारा फ्रस्ट्रेशन है रीना, क्यों ढोंग करती हो ये? सच बताना, क्या तुम्हें ये सब अच्छा लगता है? ठीक ही तो कह रही थी रमा, उसे सचमुच ही कभी अपनी सजी सवरी नियम आदेशों से बंधी जिंदगी डंक मारने लगती। समय से उठना, नहाना धोना, गिनकर एक सौ आठ बार मंत्र जाप, फिर कलफ में सधी साड़ी पहन विद्यालय जाना, वहाँ कुंठाग्रस्त परिवेश के पोखरे में दिन भर डुबकियाँ लगाना और संध्या को अपने और अपनी सखी के सजे बंगले में लौटकर लड़कियों की कॉपी जांचना। कैसा नीरस जीवन था उसका और रमा का। प्रत्येक वस्तु नियत स्थान पर सजी, न कहीं धूल और न धब्बा। ये भी कैसा क्रूर फौजी अनुशासन है, वो मन ही मन सोचती। क्यों कोई बच्चों की चंचल टोली आकर उनकी बैठक की रंगीन सज्जा को अपनी धमा चौकड़ी के झंझावत से झकझोर नहीं देती? क्यों कोई गृहस्थी स्त्रियों की मंडली उन्हें घेर कर गृहस्थी के रंगीन कथानकों का जाल नहीं बिखेर देती? इधर उधर की बातें, किस बहू ने अपने से दुर्व्यवहार किया, किस सास ने अपनी बहू को अपने पुत्र का शत्रु बना दिया। हाय, कैसी प्यारी प्यारी बातें किया करती थी उसकी माँ और भाभियाँ, चाची और ताइयाँ। हाथ हिला हिलाकर नथ के जुगनू चमका, आंखें चमका, पुतलियाँ फिरका, घंटों वो मोहल्ले टोले की स्त्रियां हंसती हंसाती, लड़ती झगड़ती, रोती रुलाती, नित्य समय असमय दोहराती रहती, जिन्हें संसार भर की स्त्रियां प्राय एक ही ढर्रे से युग युगांतर से दोहराती आई हैं। किंतु क्या हो गया था उन दोनों सखियों को? ना वो लड़ती थी और ना हंसती थी। एक साथ बैठे बैठे कभी घंटों बीत जाते। खाने बैठती तो चुप कर उठ जाती। सिनेमा देखने का प्रस्ताव तो दूर, कभी बाहर टहलने का प्रसंग भी भूल से नहीं छेड़ा जाता। स्त्री सुलभ कौतूहल, हास परिहास, नोक झोंक सब दियों की ज्योति भांति बुझ गया था। जल रही थी केवल एक पुष्प घृत ज्योति ईर्ष्या और द्वेष की। बीस वर्ष की मैत्री की नाड़ी सहसा ल्यूकेमिया के मरणासन्न रोगी की नाड़ी की भांति चेतना खो रही थी। मृत्यु आसन्न थी। दोनों कभी लुक छिप कर एक दूसरे को कनखियों से देखती और पकड़े जाने पर ऐसे सहम कर आंखें फेर लेती जैसे कोई पाप कर रही हो। शत्रुता का घातक कीटाणु घुसा था एक सामान्य से छिद्र से।
एक दिन उठते ही दोनों ने देखा, सामने खड़ी सेठ रामरतन की ऊंची हवेली की खिड़की खुली है। वर्षों से बंद ये हवेली क्या सचमुच आबाद हो गई थी? उन दोनों के कौतूहल का अंत नहीं था। पता नहीं कौन था गृहस्थ या उन्हीं की बिरादरी का कोई वैरागी। लेकिन ये स्थिति अधिक समय तक नहीं चली। पहले दिन ही टेलीफोन मांगने के बहाने नए किराएदार ने आकर स्वयं अपना परिचय दे दिया। ये जयपुर विश्वविद्यालय में प्राध्यापक था। विदेश से लौटने के पश्चात भारत के विभिन्न विश्वविद्यालयों को अपने चंचल चरणों की पावन धूलि से पवित्र करता हुआ वो कुछ दिनों से जयपुर में था। यहाँ विश्वविद्यालय की मौखिक परीक्षा लेने आया हूँ। गृहस्थी मेरी है नहीं, स्वच्छंद पक्षी की उड़ान है। मिस माथुर क्षमा कीजिएगा, आपका नाम नेम प्लेट पर पढ़ लिया था। वो निर्लज्जता से हंसा तो रमा के जी में आया उसकी बत्तीसी भीतर कर दे। पुरुष उसे स्वभाव से ही प्रिय थे, किंतु उस करद किंतु उस कदरे व्यक्ति की कैंची सी चलती जीवा उसे नहीं रुचि। यदि बिना बोले केवल टेलीफोन पर क्षमा मांग वो दबे पांव चला जाता, तब वो उसे सिर आंखों पर बिठाती, पर वे तो बिना बुलाए ही मेहमान बना घुस आया। इसी से रमा बिदक गई। देखा रीना, गोबर लगे जूतों को मुआ पोंछ लेता तो क्या बिगड़ जाता। मिर्जापुरी कारपेट का सत्यानाश कर गया। वो बड़बड़ाई, पर रीना बड़ी प्रसन्न थी। उसे उस मोटे मोटे होठ वाले काले नाटे व्यक्ति की केवल यही बात पसंद आई थी। कैसी बेतकल्लुफी से वो अपने गोबर सने खुरों की छाप छोड़ गया था, जैसे मस्ती से झूमता अरना भर अरना भैंसा हरी भरी फसल चरमराता किसी खेत के बीच से गुजर गया हो। दूसरे दिन से उस मस्त भैंसे ने उसकी सुरुचि संपन्ना सखी को और भी भड़काना शुरू कर दिया। कभी वो बरामदे में केवल एक तौलिए की लुंगी लगाए हठयोगी साधु की साधु की भांति प्राणायाम खींच घंटों पद्मासन लगाए बैठा रहता। खिलवाड़ में रमा को रीना छेड़ भी देती, हाय बेचारा योग की पुस्तकें पढ़ रहा है, अवश्य ही कोई योग भ्रष्ट साधक है रमा। झाड़ू मारूं इस ढोंगी साधक की खलवाट खोपड़ी पर? रुक, मैं अपनी दूरबीन ले आती हूँ, देखूं क्या पढ़ रहा है। वो भागती हुई दूरबीन ले आती और फिर देखते ही अपनी सखी को भीतर खींच हंसते हंसते लोटपोट हो जाती। कहा था ना मैंने, पतंजलि के योग दर्शन के नीचे फिल्मी पत्रिका छिपा हजरत आंखों आंखों में सायरा बानो को पी रहे हैं। ये अधेड़ कुंवारे तो मुझे रणुओं से भी गए बीते हैं रीना। खबरदार, गज भर की दूरी बरतनी होगी इससे। गज भर की दूरी बरतने की नौबत ही नहीं आई। योग दर्शन के अत्यधिक सेवन से बेचारे प्राध्यापक को स्वयं ही अपच हो गया। एक दिन दोनों सखियां उठी तो सेठ जी की हवेली के द्वार पर वही पुराना जंग लगा ताला लटक रहा था। काश वो ताला लटका ही रहता, पर उसे तो अब दोनों सखियों के बीस वर्ष पुरानी मैत्री के द्वार पर लटकना था, लिहाजा वो फिर खुल गया।
बरामदे में फिर कुर्सी डल गई। रीना, रीना, भागकर आ, लगता है साधक जी फिर आ गए हैं। देख, देखती नहीं, उसी की कुर्सी है। रमा बच्ची सी कलक उठी। सहसा दोनों की बोलती एक साथ बंद हो गई। एक सौम्य आकृति का लंबा चौड़ा युवक उनकी ओर पीट कर बैठ गया और अपने नाखून काटने लगा। रीना ने अपने गुरुदेव की फोटो का लॉकेट दांतों से दबा लिया। उत्तेजित होने पर वो प्राय ही ऐसा किया करती थी। रमा सखी का कंधा पकड़कर झुक गई। हाय, कितना हैंडसम है, कैसे लहरदार चिकने बाल हैं, ठुड्डी में डिम्पल देखा। सचमुच ही उस सुदर्शन युवक का गौर वर्ण किसी विदेशी आयरिश किसी लालिमा से रंजित था। वो एक के बाद एक सिगरेट फूकता, बिना उन दो सखियों की ओर देखे धूप का प्रचुर सेवन कर रहा था। शायद वो नारी हृदय का मंझा जोहरी था और यह भली भांति जानता था कि एक बार भी मुड़कर देख लेने पर वो अपना समस्त आकर्षण गंवा बैठेगा। नारी को पुरुष की उदासीनता ही अधिक बांधती है। फिर तो दोनों सखियां लुक छिपकर उसे ही देखने लगी। तीन ही दिन में दोनों प्रौढ़ा सखियों की आयु के दस दस वर्ष स्वयं उनकी काल्पनिक गणना ने घटकर पुराना योगफल मिटा दिया। जीवन की काली स्लेट पर फिर यौवन के जादुई अंग लिखे जाने लगे। पहले दोनों बिना एक दूसरे की राय लिए कपड़ा भी नहीं पहनती थीं। अब चुपके चुपके दोनों नई नई शोलापुरी साड़ियां खरीद लाईं। एक ने जूड़ा खोलकर दो चोटियां लटका ली, दूसरी ने ओम लिखी अंगूठी उतार दी। एक ने चोटी में गुलाब लगाकर आंखों ही आंखों में पैतरा बदल लिया तो दूसरी ने अकारण ही बरामदे के सारे काल्पनिक मकड़ी के जाले झाड़ कर रख दिए। एक आध बार शायद जानबूझकर ही दो तीन निर्दोष गमले भी गिराए गए। फिर अचानक दोनों सखियों से रहा नहीं गया। एक ही नदी की बिछुड़ी बढ़ गई दो धारा धाराओं की भांति दोनों फिर मिलकर एक हो गईं। क्यों ना मिलजुल कर ही मोर्चा बांधा जाए। हाय रीना, तूने बेकार ही गमला तोड़कर रख दिया, रमा ने हंसकर कहा। हट, मैंने कहाँ तोड़ा, कह रीना ने षोडशी कुमारी की भांति हंसी की फुलझड़ी छोड़ी। क्या कर रहा है ये उजबक, रमा सखी के कान के पास मुंह ले जाकर फुसफुसाई। राम जाने, जा अपनी दूरबीन ले आ। तीन गमले फोड़कर भी रीना हथियार डालने को तैयार नहीं थी। देख रीना, क्या बढ़िया स्वेटर पहने हैं। क्या पता बीवी ने बुना हो, रीना ने हंसकर कहा। मन ही मन उसे इस तीन दिन के सामान्य से परिचित सुदर्शन युवक के प्रति अपनी सखी का आकर्षित होना कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। ये भी ठीक था कि वह स्वयं बेबस सी उसी आकर्षण की डोर से खींची चली जा रही थी। बीवी, रमा ने अविश्वास से हाथ की दूरबीन मेज पर पटक दी। हाँ री हाँ, तू क्या सोचती है, वो अभी तक उस मूर्ख योगी की भांति हमारे लिए कुंवारा बैठा होगा। कम से कम तीस का तो होगा ही। गौर से देखती नहीं, धूप का चश्मा लगाए है, नहीं तो मैं पुरुष की आंखें देखकर चट उनकी उम्र पकड़ लेती हूँ।
पर क्या गजब की पर्सनालिटी है रमा, देखकर भूख भागती है। अवश्य ही ये पुलिस या फौज में होगा। हमारे विभाग में तो ईश्वर ने छाट छाट कर कामदेव बिठाए हैं। रीना ने अपने निर्णय के मौखिक समर्थन के लिए सहेली को उकसाया। रमा के दिल में रीना के द्वेष की छुरी घब से बहुत भीतर तक धंस गई थी। हाय हाय, वो तो मन ही मन अपना स्वयंवर रचा, इस अदृश्य मूर्ति के गले में माला डाल संयुक्ता बनी, उसके काल्पनिक अश्व पर आरूढ़ा हवा में सरपट उड़ी जा रही थी कि रीना ने अचानक लगाम खींचकर भूमि पर लुढ़का दिया। चल रमा, भीतर चलें, हम दोनों अपने इस बरामदे से नीचे भी कूदेंगी तब भी शायद वो हजरत टस से मस नहीं होंगे। नहीं रीना, आज चाय भी यहीं पी लें, देखिए कब तक नहीं देखता। रमा ने आंचल कमर में खोस, ताली बजा, विदेशी मेमो के से आरोह अवरोह युक्त स्वर में नौकर को पुकारा, मंगू मंगू। आवश्यकता से कुछ अधिक ऊंचे स्वर में चाय के साथ खाने के सामान का आदेश दिया। देखो मंगू, चार फ्राई, पॉरिज, टोस्ट और मक्खन की दो बट्टियाँ। बेबी लोग यहीं चाय पिएंगी? मंगू ने मूर्खतापूर्ण प्रश्न पूछा तो चालीस वर्ष की दोनों बेबियां झल्ला उठी। अरे हाँ रे हाँ, कह तो दिया। फिर चाय आई, रंगीन प्याले खन के, अंडे की मनभावनी पिलौंदी, सुनहरे टोस्ट की मक्खन लगी तह पर बड़े अंदाज से बिछा, रंगीनी नाखूनों से रंगीन नाखूनों से थामे गए कांटों द्वारा रंजित अधरों तक पहुंचाई गई। कई बार चम्मचें गिरी, फिर कांटे। अपनी धूर्त चाल और सूझबूझ पर दोनों खिलखिलाकर हंस पड़ी। पर पांच गज की दूरी पर बैठा अपने व्यक्तित्व की एक ही गोली से एक साथ दो चिड़िया गिराने वाला वो अद्भुत निशानेबाज कानों में शायद रुई के दो पूरे बंडल खोस कर बैठा था। अचानक वो हिला। दोनों सखियों की हृदय गति एक साथ बंद होने लगी। आप देखेगा शायद, न चाहने पर भी रीना के मुंह से निकल गया, तो जा, तुझे ही दे दूंगी तेरा, समझी, नहीं तो मेरा। रंजू रंजू, उसने पुकारा तो दोनों कांप गई। पूरे मकान की छत गुंजाता स्वर गूंजा, रंजू, रंजना। रमा ने कसकर रीना का हाथ पकड़ लिया। मांसल कंठ की जैसे गुरु गंभीर गर्जना थी। उसने एक बार फिर अपने कंठ के नगाड़े पर स्वर का हथौड़ा पीटा और एक ताड़ सी लंबी सांवली युवती गोद में एक गोल मटोल बच्चा लेकर आई। लो थामो इस दुष्ट को, मैं सूटकेस बंद कर लूं। ले जा पापा के पास। उसने बड़े लाड़ से बच्चे को चूमा और उस व्यक्ति की गोद में डाल दिया। फिर वो एक सूटकेस खींचकर वहीं ले आई। कपड़ों से अटे मुंह बाएं सूटकेस पर वो बड़ी निर्ममता से उकड़ू होकर बैठ गई और अपने भार से सूटकेस का खुला मुंह बंद करते हुए उसने ताला ठोक दिया। आप इसे लिए रहिए, मैं सामान उतार दूं, रिक्शा आ गया है, तीन बज गए हैं, साढ़े तीन बजे तो हमारी गाड़ी छूटती है। वो सूटकेस लटका कर चली गई। चंचल बालक रबड़ की चुसनी चूस रहा था। अचानक पिता का चश्मा देख उसने किलक कर खींचने का हाथ बढ़ाया तो चुसनी नीचे गिर पड़ी। वो चीख चीख कर रोने लगा। अब तक दोनों सखियां जैसे किसी मनोरंजक चलचित्र का सबसे सनसनीखेज दृश्य देख रही थी। दोनों की विलिप्त वाणी एक साथ लौट आई। कितनी बदसूरत पत्नी है, पर कितना सुंदर बालक। रीना ने एक लंबी सांस खींचकर कहा, अपने बाप पर गया है एकदम। कितना रो रहा है, पैरों के पास ही तो चुसनी पड़ी है, क्या टटोल रहा है उसका पापा।
इतने में ही बच्चे का रोना सुनकर माँ आ गई। क्या हो गया? अरे ले, कहकर उसने चुसनी आंचल से रगड़ बच्चे के मुंह में लगा दी और पति की बाह थाम कर बोली, चलिए आपको रिक्शा में बिठा दूं, अभी घर भी तो बंद करना है। हाय राम, ये तो अंधा है। रमा रीना का हाथ छोड़ कुर्सी पर बैठ गई। वो युवती पिता को रिक्शा पर बिठाकर बरामदे का द्वार बंद करने आई तो सहसा उसकी आंखें सामने खड़ी दोनों सखियों से चार हो गईं। नमस्कार, उसने हंसकर कहा, देखिए ना, ऐसी हड़बड़ी में रहे कि आपसे मिल भी नहीं पाए। सिन्हा मामा जी तो आप दोनों की इतनी प्रशंसा करते थे, पिछली बार जयपुर से आए थे ना? डॉक्टर सिन्हा आपके मामा हैं क्या? रीना ने पूछा। जी नहीं, मेरे पति के मामा हैं। उन्होंने ये हवेली अभी अभी खरीदी है। मैं अपनी ननद के लड़के के मुंडन पर आई थी, देहात गई थी, कल ही आई। आपके पति की आंखों में क्या कुछ तकलीफ हो गई है? रीना बिना जड़ खोदे मानेगी थोड़ी ही। रमा के जी में आ रहा था उसे चाटा कस दे। इनकी तकलीफ तो बहुत पुरानी है। वो हंसी और उसकी अमलान हंसी रमा को बड़ी प्यारी लगी। तो क्या आपके विवाह से पूर्व ही? रीना ने अपने निर्लज्ज अधूरे प्रश्न में भी अपनी जिज्ञासा स्पष्ट कर दी। चतुर युवती ने उसके कौतूहल को समझ लिया। वो उदासी से हंसी। हाँ, मेरी सगाई होते ही एक वायरस इन्फेक्शन में इनकी दोनों आंखें जाती रहीं। अच्छा, अब चलूँ, देर हो रही है। उसने नमस्कार की मुद्रा में अपनी हथेलियां जोड़ी ही थीं कि कौतूहल प्रिया रीना ने अपने क्रूर प्रश्न की अंतिम गोली दागी। क्या आपका परिचय इनसे विवाह से पूर्व का था? प्रश्न स्पष्ट था। ऐसे सुदर्शन व्यक्ति को विवाह के पूर्व हृदय सौंपकर क्या आप समय रहते वापस नहीं ले पाई? नहीं। सरल स्वच्छ स्मित से उसका सांवला चेहरा दीप्त हो गया। हमारे समाज में तो पति से परिचय विवाह से पहले नहीं, बाद ही में होता है। फिर मैंने तो इनका कभी नाम भी नहीं सुना था। पर जब सगाई हो ही गई थी तब तोड़ने से लाभ ही क्या था। मेरे पिताजी की भी इच्छा नहीं थी कि विवाह हो, मैंने ही जिद की। अच्छा, अब चलूं। वो द्वार बंद कर चटपट सीढ़ियां उतर गई। रमा को लगा वो ताड़सी लंबी सांवली युवती बदसूरत नहीं, संसार की सर्वश्रेष्ठ सुंदरी है। अंधे विवश पति का हाथ थामने के लिए उस त्यागमयी गंधारी ने स्वेच्छा से ही अपनी आंखों पर पट्टी बांधी थी। दोनों सखियां सोच रही थीं, वो दोनों कितनी तुच्छ थीं, कितनी तुच्छ। तो ये थी शिवानी जी की कहानी गांधारी। सुनने के लिए धन्यवाद।